दोस्तों हमारे दर्दी पे बहुत ही अनोके जीव जन्टू पाए जाते हैं लेकिन आज हम आपके लिए ऐसे जीव लाए हैं जो सामन्ने जीव से बहुत ही अलग है इन जीवों में कुछ अद्बुट शम्टा पाई जाती है तो चलिए जानते हैं दुनिया के सबसे अनोखे और अद्बुत जीवों के बारे में पैरो वाला साप दोस्तो अक्सर आपने रेंगने वाले या फिर उनने वाले सापों के बारे में सुना होगा लेकिन अब वेग्यानिकों नी चलने वाले सापों को खोज निकाला है वेग्यानिकों का मानना है कि इस साप के पूरवच हजारों साल पहले दर्ती में पाए जाते थे जिनके फिंगर्स और एंकल होते थे दूर से देखने पे तो ये साप सामान ये रेंगने वाले सापों की तरह ही लगता है लेकिन जब आप इसे नस्दीक से देखेंगे तो पाएंगे इनके शरीर में छोटी-छोटी चार तांगे एफ्रिका में पाई जाने वाला ये साप ड्रागन की तरह दिखाई देता है लेकिन आपको ये साप से घबराने की कोई जरुरत नहीं क्योंकि ये इंसानों के लिए बिलकुल भी खतरनाक नहीं है इस अनों के साप की लंबाई लगबग 15 सेंटीमीटर तक पाई जाती है वाटर बेर्स ये प्रानी बुरी परिस्तिती में जीवित रहने की अजब गजब शक्ती के कारण जाना जाता है वाटर बेर करीबन देर मिलीमीटर तक लंबे होते हैं और ये पानी में रहते हुए बहुत ही दीरे-दीरे चलते है यदि आप water bear को दूने की कोशिश करेंगे तो ये प्रानी बड़ी मुश्किल से ही आप डून पाएंगे ये किसी भी तरीके के वातावरन में रह सकते है और ये अद्बूत जीव माइनस 200 डिगरी सेल्सियस में भी जीवित रह सकते है ये जीव हमारे ग्रह पे जीवित अन्य सभी जीवों से जीवित रहने में हजार गुना ताकतवर है ये जीव दस वर्ष बिना पानी के भी जी सकता है 2007 में एक एक्सपेरिमेंट के दोराद इस वाटर बेर को वाक्यू में रखा गया और उसे स्पेस में भेजा गया लेकिन हैरानी की बात ये है कि ये जीव प्रित्वी में जीवित वापस लोटाया लंग फिश ये छोटी मचली की जीवित रहने की शम्ता इसके फेफरों पर निर्बर करती है गर्मी के समय में ये मचली बिना किसी न्यूटिशन के पूरे सीजन तक जीवित रह सकती है इन मचली की जीविच शमता को जानने के लिए कुछ लंग फिश को कीचर वाले कंटेनर में डाला गया और इने छे महीने के लिए रग दिया गया जब इन कंटेनर को 6 महीने के बाद खोला गया तो पाया गया कि ये मचली ना किवल जिन्दा थी बलकी साज भी ले रही थी इन मचली की चमतकारी फेफडे 6 महीने बाद भी काम कर रहे थे जाएंट आइसोपोर्ड ये पानी में रहने वाला कई टांको वाला जीव है इसका आकार एक इनसान के सर के जितना होता है कई मामलों में तो ये जीव 50 सेंटीमेटर से जादा अगा भी पाया जाता है इस जीव की खास बात ये है कि ये जीव जादा समय के लिए बिना कुछ खाये भी जिवित रह सकता है ये जानवर समुंदर में 3 से 8 हजार की कहराई में ही पाया जाता है इसके अलावा इसके डायेट में मरी हुई वेल और मगरबच भी शामिल है बोहेड वेल वेल हमारे ग्रह का सबसे बड़ा स्तंदारी चीज है और ये काफी लंबे समय के लिए जीवित रह सकती है इस मचली की जीवित रहने की समभावना 40 वर्ष है लेकिन कुछ मामलों में बोहेड वेल 200 वर्ष तक भी जीवित रह सकती है इन जीवों की खासित ये है कि इनमें कभी भी बूरी जीव दिखाई नहीं देती लेकिन फिर भी वेग्यानिक ये पता नहीं लगा पाए है कि बुड़ापे के किसी भी तरीके के साइन ना होने के बावजूद ये मचलिया मर क्यों जाती है इमोचल जेली फिश ये समुंदरी जीव जब पूरी तरीके से प्रिपेर हो जाता है तो इसमें कुछ अलग तरीके से बदलावाते है पूरी तरीके से प्रिपेर होने के बाद ये जेली फिश फिर से छोटे बच्चे में बदल जाते है और दुबारा से बड़े हो जाते है इसी विशेष्टा के कारण ये जेली फिश सालों साल तक जीवित रहती है तो दोस्तो आज की जानकारी बस यही तक थी इन में से कौन सा जीव आपको सबसे ज़ादा अजीब लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताए तो दोस्तो मैं आपको फिर से मिलूँगी एक नए और इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप अपना खयाल रखे